Good morning everyone, hope you all must be doing great. चलिए शुरू करते हैं last round revision for payment of GST. छोटा सा चैप्टर है बट इसमें से क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आपको मिल जाता है। तो, अ, बहुत इजी क्वेश्चंस होते हैं इसके कि आपको जीएसटी भी पे करना है, सीजीएसटी, एसजीएसटी और आईजीएसटी। तो आपको पहले किस, कौन सा आईटीसी यूज करना चाहिए और किस ऑर्डर में पे करना चाहिए, उस तरह के क्वेश्चंस होते हैं। चलिए देखते हैं, कुछ क्वेश्चंस रिवाइज कर लेते हैं तो आपका ये चैप्टर भी बहुत अच्छे से रिवाइज हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 1 कहता है Mister Naveen is a supplier of goods and pays GST under regular scheme. ठीक है, he is not eligible for any threshold exemption. He has made the following outward taxable supply in the month of August. मतलब कुल मिलाकर ये कोई कंपोजिशन स्कीम वगैरह में नहीं आते, कोई थ्रेशोल्ड एग्जेम्पशन नहीं है, जितना भी इनके आउटवर्ड सप्लाई है उसके ऊपर जीएसटी पे होता है। तो he has made the following outward supply. Outward supply इन्होंने क्या किया, intra state supply of goods 6 lakh rupees, inter state supply of goods 2 lakh rupees. यानी कि ये 6 लाख रुपीस के ऊपर तो इनका सीजीएसटी और एसजीएसटी पे करना पड़ेगा और 2 लाख के ऊपर इनको आईजीएसटी पे करना पड़ेगा। क्या रेट है क्वेश्चन में गिवन होगा। The rate here is the rate of CGST, SGST and IGST is 9%, 9%. तो सीजीएसटी और एसजीएसटी का 9% रेट है, आईजीएसटी का तो 18% हो जाएगा। ठीक है, on both inward and outward supply and both the, uh, figures are exclusive of taxes. ऊपर जो भी फिगर्स दी गई हैं, uh, उसके ऊपर कोई जीएसटी इंक्लूडेड नहीं है, वो हमें अलग से निकालना है। तो हम लोग जानते हैं कि 6 lakh rupees because that is intra state, तो 6 लाख के ऊपर आप 9% निकालेंगे तो 54,000 सीजीएसटी आएगा, 54,000 एसजीएसटी आएगा, वो इनको पे करना है। और 2 लाख रुपीस के ऊपर आप 18% निकालेंगे IGST, which would be 36,000 rupees. 36,000 rupees इनको आईजीएसटी का अमाउंट पे करना है। अब डिपेंड करता है कि इनके पास आईटीसी कितना है। तो ये तो हमारी तीनों लाइबिलिटी आ गई, सीजीएसटी, एसजीएसटी और आईजीएसटी की। तो इस एक तो टेबल बना के, एक छोटा सा टेबल बना के पहले आप इत, इतना शो कर दीजिएगा। उसके बाद he has also furnished the following information in respect of purchases made by him from registered dealers during August. Purchases क्या क्या करी है इन्होंने? इंट्रा स्टेट परचेज करी है 4 लाख रुपीस की, इंटर स्टेट परचेज की है 50,000 रुपीस की। यानी कि इनके पास जो आईटीसी आया होगा, ठीक है, आईटीसी आया होगा 4 लाख में सीजीएसटी और एसजीएसटी है, क्योंकि सॉरी एसजीएसटी भी है, सीजीएसटी और एसजीएसटी दोनों लिख लेता हूँ। इन्होंने परचेज किया तो 4 लाख के ऊपर 9%, इन्होंने कहा कि आउटवर्ड और इनवर्ड पर दोनों पर 9 9% है सीजीएसटी एसजीएसटी, तो 4 लाख के ऊपर 9% यानी कि आया होगा 36,000 रुपीज़ का सीजीएसटी, एसजीएसटी भी 36,000 रुपीज़ का, या आईटीसी आया होगा हमारे पास, और 50,000 के ऊपर 18% यानी कि this would be IGST का क्रेडिट हमें मिला होगा 9,000 रुपीज़। ठीक है ना, 18% ले लिया मैंने, 50,000 का 18%, 9,000 रुपीज़।
साथ साथ में ये भी दिया गया है कि balance of ITC available at the beginning of August, यानी कि हमारे पास ओपनिंग बैलेंस भी था सीजीएसटी का, हमारे पास क्रेडिट लेजर में सीजीएसटी का 15,000, एसजीएसटी का 35,000 और आईजीएसटी का 20,000, यानी कि कुल मिलाकर मैं कह सकता हूँ कि हमारे पास सीजीएसटी का 15,000 ऑलरेडी ओपनिंग था और हमने ड्यूरिंग दिस पीरियड हमने जब परचेजेस करा तो उसके ऊपर भी सीजीएसटी आ गया 36,000। तो 15,000 प्लस 36,000 कितना होता है ये 51,000 आई बिलीव हो जाता है। तो 51,000 तो आपके पास सीजीएसटी का आईटीसी आ गया होगा। एसजीएसटी 35,000 ओपनिंग था, ड्यूरिंग दिस पीरियड 36,000 और आ गया, ये हो जाता है आपके पास 71,000। ये एसजीएसटी का क्रेडिट आ जाता है आपके पास। और आईजीएसटी का 20,000 ऑलरेडी था पहले से और इस पीरियड में 50,000 के ऊपर 18%, 9,000 का आपने और परचेजेस की, टोटल हो जाता है 29,000। तो ये आपका स्टेटस आता है इस पीरियड का। ये आपके पास आपके इनपुट क्रेडिट लेजर का आईटीसी का स्टेटस है, आपके पास इतना आईटीसी पड़ा हुआ है। अब देख लीजिए हमें क्या पे करना है। सबसे पहले हमें सीजीएसटी, एसजीएसटी और आईजीएसटी पे करना है 54, 54, 36। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि हमें पे करने के लिए सबसे पहले we have to use IGST का क्रेडिट। आईजीएसटी का क्रेडिट पहले हमें यूज करना चाहिए, ठीक है। पहले हमें सीजीएसटी और एसजीएसटी का क्रेडिट बाद में यूज करेंगे, पहले आईजीएसटी का क्रेडिट पूरा यूज करना चाहिए। तो आ, देख लीजिएगा 29,000 सबसे पहले हमें यूज करना है। सबको याद है ना आईजीएसटी का credit you have to use first. तो आईजीएसटी का क्रेडिट पहले आईजीएसटी के लिए यूज करिए और अगर हमारे पास एक्स्ट्रा बच जाता है तो फिर हम सीजीएसटी और एसजीएसटी के लिए किसी के लिए भी यूज कर सकते हैं इन द मैनर कि हमारी मिनिमम कैश लाइबिलिटी बने, कि हम मिनिमम कैश पे करें। तो सबसे पहले तो आईजीएसटी का क्रेडिट यूज करेंगे आईजीएसटी पर, और अगर कुछ बच जाएगा तो फिर सीजीएसटी और एसजीएसटी का देखते हैं। बट इस केस में कुछ बचेगा नहीं, है ना, बिकॉज 29,000 का आईटीसी है, ऑलरेडी आईजीएसटी की लाइबिलिटी, आईजीएसटी की लाइबिलिटी 36,000 की है, तो 29,000 तो पूरा का पूरा यहाँ पर यूज हो जाएगा। और इनफैक्ट अभी 7,000 रुपीज आईजीएसटी की लाइबिलिटी और बच जाएगी, वो हमें और पे करनी पड़ेगी। वो कहाँ से पे कर सकते हैं वो हम देख लेंगे, हमारे पास सीजीएसटी या एसजीएसटी का क्रेडिट बचा तो वहाँ से पे कर देंगे, ठीक है। तो 29,000 रुपीज तो पूरा का पूरा यूज होने वाला है। इनफैक्ट हमारे पास 7,000 की लाइबिलिटी और यहाँ पर अभी रिमेनिंग रह जाएगी which we need to pay further. अच्छा, अब क्या करेंगे, 29,000 तो यूज हो गया, अब क्या करेंगे फिर हम सीजीएसटी का क्रेडिट देखेंगे 51,000 रुपीज का। ये सीजीएसटी पहले सीजीएसटी में यूज हो सकता है और अगर कुछ बच जाए तो आईजीएसटी पे करने के लिए यूज हो सकता है, बिकॉज आईजीएसटी भी हमें 7,000 पे करना है। अब सीजीएसटी के हमारे पास 51,000 टोटल है, बट हमारी ऑलरेडी लाइबिलिटी 54,000 की है। देख लीजिए 54,000 की लाइबिलिटी है, मतलब सीजीएसटी पूरा ही पे नहीं हो पाएगा। और हमें 51,000 तो चलो यूज़ कर लीजिए 54 पर, अभी भी हमारे पास ना 3,000 की लाइबिलिटी बच जाएगी, जिसको हमें अगर हमारे पास आईजीएसटी का क्रेडिट होता तो हम वो यूज़ कर सकते थे यहाँ पर, बट अब हम यूज़ नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो ऑलरेडी वहाँ पर तो वैसे ही 7,000 की लाइबिलिटी आ रही है।
तो इस केस में 54,000 पे करने के लिए 51,000 पूरा यूज हो जाएगा। तो ये यूज हो गया पूरा, 29,000 पूरा यूज हो गया। उसके बाद 71,000 का हमारे पास एसजीएसटी का क्रेडिट है, तो इसको एसजीएसटी पे यूज कीजिए, 54,000, हाँ काफ़ी यूज हो सकता है यहाँ पर, ठीक है। 71,000 का क्रेडिट ऑलरेडी है, 54,000 की लाइबिलिटी, 54,000 पूरा पे कर दीजिए। उसके बाद भी हमारे पास एसजीएसटी का क्रेडिट बच जाएगा। अब जो एसजीएसटी का क्रेडिट बच गया, क्या वो सीजीएसटी पे करने के लिए यूज हो सकता है? नहीं। वी अंडरस्टैंड सीजीएसटी एसजीएसटी में यूज नहीं हो सकता, एसजीएसटी सीजीएसटी में यूज नहीं हो सकता। सबको आता है ना ये सारे कंसेप्ट्स। तो हम क्या करेंगे, जो हमारे पास क्रेडिट बच गया उससे हम अपनी आईजीएसटी पे कर देंगे, जो 7,000 की बची है वो हम पे कर सकते हैं, बिकॉज आईजीएसटी पे करने के लिए एसजीएसटी या सीजीएसटी यूज हो सकता है, सीजीएसटी में कुछ था नहीं तो एसजीएसटी यूज कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर ये कर पाएंगे। तो सबसे पहले ये टेबल बना लीजिए कि आपको पे करना क्या है, तो अपनी आउटपुट लाइबिलिटी बना लीजिए। 54,000 आपको सीजीएसटी के पे करने हैं, 54,000 एसजीएसटी के पे करने हैं और 36,000 आपको आईजीएसटी के पे करने हैं। फिर देखिए आप एक टेबल बना लीजिए कि मेरे पास आईटीसी कितना है, opening ITC plus during the period जो आपने परचेज करा वो आईटीसी। टोटल आपके पास सीजीएसटी 51, एसजीएसटी 71 और 29,000 आईजीएसटी है, जो हमने अभी कैलकुलेट करा था रफली। अब आप ये सब यूज करना है आपको ऊपर की लाइबिलिटी पे करने के लिए। तो पहले तो आईजीएसटी का यूज करें 29,000, 29,000 पूरा यूज हो गया, इनफैक्ट 7,000 बचे जो हमें पता है कि एसजीएसटी से पे हो जाएंगे अब वो, ठीक है। फिर जो सीजीएसटी का क्रेडिट है वो यहाँ पर यूज करिए, 3,000 फिर भी बच जाएगा, वो आपको कैश लेजर के थ्रू पे करना पड़ेगा। और ये 54,000 एसजीएसटी का, इसका तो हमारे पास आईटीसी है 71,000, काफ़ी ज़्यादा आईटीसी है, 54,000 तो हम यहाँ से पे कर देंगे, हमारे पास फिर भी आईटीसी बच जाएगा एसजीएसटी का, वो 7,000 यहाँ पर यूज हो जाएगा। और बाकी जो एसजीएसटी का थोड़ा बहुत हमारे पास 71,000 में से हमने 54,000 यहाँ पर यूज़ किया, 17,000 बचे, फिर 7,000 हमने आईजीएसटी के लिए यूज़ कर लिया, तो 10,000 बचेंगे। 10,000 का हम आगे ब्रॉड फॉरवर्ड कर देंगे, कैरी फॉरवर्ड कर देंगे नेक्स्ट ईयर के, नेक्स्ट पीरियड के लिए, ठीक है। तो हमारे, हमें आईजीएसटी कुछ पे नहीं करना पड़ा, एसजीएसटी कुछ पे नहीं करना पड़ा, बट कैश लेजर के थ्रू 3,000 रुपीज़ सीजीएसटी के पे करने पड़ेंगे, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। अभी एक दो क्वेश्चंस मैं और करना चाहूंगा इस तरह के। क्वेश्चन नंबर 2 पर आइएगा। Xavier Corporation of Kolkata is engaged in supply of various goods and services. It pays GST under regular scheme. The following information is provided to us. क्या क्या किया है इन्होंने? कुछ पेमेंट्स करी हैं इस पीरियड में और कुछ रिसिप्ट्स की हैं। जो इनको पैसे मिले हैं, ठीक है, वो इनकी सप्लाई के लिए पैसे मिले होंगे, ये इनकी आउटपुट लाइबिलिटी बनेगी। और जो जिन जिस चीज़ की इन्होंने पेमेंट करी है, पेमेंट किस चीज़ की करी होंगी इनको, परचेजेस की, तो जो इन्होंने परचेजेस की हैं, एग्री है ना सब लोग, because he this company has made a payment, अगर उन्होंने कुछ पेमेंट करी है परचेजेस वगैरह के लिए करी होगी, तो इस चीज़ का तो इनको आईटीसी मिलेगा। और ये जो रिसिप्ट्स करी है इसका ऊपर इनकी आउटपुट लाइबिलिटी आएगी, जीएसटी की लाइबिलिटी, और जीएसटी की लाइबिलिटी अपने आईटीसी के थ्रू पे करेंगे।
आगे कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है, चलिए पहले ये पढ़ लेते हैं कि क्या-क्या पेमेंट करी है इन्होंने। Inter state purchases of office stationery, इन्होंने ऑफिस स्टेशनरी परचेज करी, तो ऑफिस स्टेशनरी का हम लोग जानते हैं कि आईटीसी मिल जाता है। कितने की परचेज करी है? वन लाख फोर्टी थाउजेंड रुपीज की। तो वन लाख फोर्टी थाउजेंड तो अमाउंट है, इसके ऊपर देखना पड़ेगा जीएसटी कितना है। Repairing of lorry used for transportation of goods from warehouse to client's location, interstate supply है वन लाख रुपीज का। अच्छा, ये तो इंटरस्टेट परचेजेस करी। अब देखो ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले हमें पता है कि ऑफिस स्टेशनरी का आईटीसी मिल जाता है। अच्छा, आईटीसी का रेट देख लें एक बार। Ten percent of the interstate supply of office stationery are made to unregistered person. ये तो सप्लाई की बातें कर रहा है, परचेज की नहीं। ईच कॉम्बी पैक यहां पर लिखा हुआ है rate of CGST, SGST and IGST for all services office stationery and calculator are nine percent, nine percent, eighteen percent respectively. Rate of CGST, SGST for diary are, diary इन्होंने सप्लाई करी होगी, उसका फोर्टीन, फोर्टीन परसेंट है। ठीक है, हम लोग समझ गए कि जनरली ये जो ऑफिस स्टेशनरी वगैरह परचेज की है या दूसरी जो सर्विसेज ली है उसके ऊपर जीएसटी का रेट है एटीन परसेंट। ठीक है, आईजीएसटी का एटीन, सीजीएसटी, एसजीएसटी का नाइन नाइन होगा। और कुछ डायरीज वगैरह की बातें करेंगे तो उसका रेट ट्वेंटी एट परसेंट है, सीजीएसटी एसजीएसटी का फोर्टीन फोर्टीन मिलाकर। ओके, अब क्या करें करता हूं मैं, ये जो इन्होंने इंटर स्टेट परचेज करी है, इंटर स्टेट परचेज, इसका मतलब ये आईजीएसटी पे करके आए होंगे इसके ऊपर, तो इसका आईजीएसटी कैलकुलेट कर लीजिएगा। आईजीएसटी आएगा इसके ऊपर एटीन परसेंट, ये, ये है ना नाइन और नाइन तो सीजीएसटी एसजीएसटी था, बट क्योंकि because this is inter state purchase है तो ये आईजीएसटी का क्रेडिट मिलेगा, तो आईजीएसटी का आईटीसी मिलेगा। अगर आगे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है फॉर एग्जांपल, तो सिंपल मैं क्या बोलूंगा कि वन लाख फोर्टी थाउजेंड का एटीन परसेंट, तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड का हमें आईटीसी मिल जाएगा। काफी अच्छा क्वेश्चन है ये। तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड का मान लेते हैं अभी और कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है इसके बारे में, तो I can easily से कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड का हमें आईटीसी मिल जाएगा। और आईटीसी किस चीज़ का? ये आईजीएसटी का। सिमिलरली इन्होंने लॉरी की रिपेयरिंग कराई है। अच्छा मुझे प्लीज बताइए, जो ये गुड्स व्हीकल होता है, गुड्स व्हीकल का आईटीसी मिल जाता है, और इसी गुड्स व्हीकल का अगर कोई इंश्योरेंस कराए या रिपेयरिंग कराए तो उसका भी आईटीसी मिल जाता है। और क्योंकि ये इंट्रा स्टेट सर्विसेज ली हैं, इंट्रा स्टेट सर्विसेज ली हैं, तो इसके ऊपर सीजीएसटी और एसजीएसटी हम पे करके आए होंगे, ठीक है ना, because ये हमने पेमेंट्स करी हैं तो हमें इसका आईटीसी मिलेगा। कितना कितना परसेंट बोला था? नाइन नाइन परसेंट। तो इसका मतलब वन लाख का नाइन परसेंट नाइन थाउजेंड रुपीज़ और एसजीएसटी में भी नाइन थाउजेंड रुपीज़, तो ये हमें आईटीसी मिलेगा। ठीक है, अगर और कोई इन्फॉर्मेशन गिवन नहीं है तो सिंपल, अ, तरीके से मैं कह सकता हूँ कि नाइन थाउजेंड, नाइन थाउजेंड का हमें आईटीसी मिलेगा। ठीक है, आगे लिखा हुआ है रिसिप्ट्स की साइड में इनको पैसे मिले होंगे, पैसे मिले मतलब इन्होंने सेल करी होगी, सप्लाई की होगी। Inter state supply of office stationery, inter state supply का मतलब है कि इन्होंने सप्लाई करी और इसके ऊपर आईजीएसटी लगाया होगा, because this is inter state. और ऑफिस स्टेशनरी के ऊपर रेट है 18%, ठीक है ना, 18 था, डायरी के ऊपर लगा रहा था 28% है, बट यहाँ पर inter state supply of office stationery IGST है 2 लाख, तो 2 लाख के ऊपर, सॉरी 2 लाख तो वैल्यू है, तो 2 लाख के ऊपर 18% ये आएगा 36,000 रुपीज। 36,000 रुपीज का आपको जीएसटी पे करना पड़ेगा। ये हमारी लायबिलिटी है, ये हमारी लायबिलिटी लेजर में शो होगा। तो हम लोग देख लेंगे कि अपनी लायबिलिटी अपने किस तरीके से हम लोग यूज करेंगे अपना आईटीसी। पहले तो सबसे पहले ना अपनी लायबिलिटी निकालनी होगी, फिर देखना पड़ेगा कि हमारे पास आईटीसी कितने, जैसे हमने लास्ट क्वेश्चन में किया था। सबसे पहले अपनी आउटपुट लायबिलिटी निकालिए कि लायबिलिटी लेजर में कितना अमाउंट शो हो रहा होगा पे करने के लिए, फिर अपना आईटीसी लेजर देखें कि मेरे आईटीसी क्रेडिट लेजर में हमारे पास कितना पैसा है और हम किस तरीके से फिर इसको यूज करने वाले हैं। ठीक है, अच्छे क्वेश्चंस होते हैं, एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। Intra state supply of 500 combi packs containing one calculator and one diary. ये क्या चीज है? इन्होंने सप्लाई की है इंट्रा स्टेट। इंट्रा स्टेट मतलब सीजीएसटी और एसजीएसटी लगाया होगा, सीजीएसटी और एसजीएसटी लगाया होगा। 4 लाख के ऊपर हम लोग सीजीएसटी और एसजीएसटी लगाएंगे। कॉम्बी पैक है containing one calculator and one diary, containing one calculator and one diary, और ये कॉम्बी पैक है। अब देखो यहां पर ना एक और कंसेप्ट आ जाते हैं आपके, एक तो कंपोजिट सप्लाई होता है और मिक्स सप्लाई होता है। अब यहां पर कंसेप्ट आ रहे हैं मिक्स सप्लाई के, बिकॉज एक पैक है, ठीक है, एक ही पैकेट है और उसमें कैलकुलेटर भी है और डायरी भी है, तो मिक्स सप्लाई आ जाता है। और मिक्स सप्लाई में हम लोग जानते हैं कि कौन सा रेट लगाते हैं, प्राइमरी सप्लाई का, नहीं सर वो तो कंपोजिट सप्लाई होता है। यहां पर हम क्या लगाते हैं, जिसके रेट ज्यादा होते हैं, हाईएस्ट ऑफ दोज रेट्स। तो प्लीज बताइए कैलकुलेटर और डायरी में से किसके रेट ज्यादा थे? सर कैलकुलेटर पर अभी हमने देखा था, ठीक है, वहां पर नीचे लिखा हुआ था कि कैलकुलेटर के ऊपर 18% का रेट है, ठीक है, कैलकुलेटर के ऊपर, और डायरीज के ऊपर 14 14, मतलब टोटल मिलाकर आईजीएसटी 28% है। तो बॉस इसके ऊपर तो क्योंकि ये मिक्स्ड सप्लाई है तो यहाँ पर तो 28% लगने वाला है। सीजीएसटी एसजीएसटी है तो एट रेट ऑफ 14% और 14% लगाने वाले हैं हम लोग। तो 4 लाख के ऊपर 14%, ठीक है, 56,000 रुपीज, 56,000। सब लोग समझ गए? तो यहाँ पर एक मिक्स्ड सप्लाई के भी कंसेप्ट आ रहे हैं और 56,000 रुपीज ये भी हमारी लायबिलिटी लेजर में आएगा। इसके बारे में ना कुछ पॉइंट भी दिया था, मैंने देखा था अभी, यहाँ पर लिखा हुआ है each combi pack containing a calculator and diary is price at 800 rupees. 800 रुपए का था ये, तो 500 लिखा था ना, 500 पैकेट से इंटू 800 करेंगे वही 4 लाख हो रहा है हमारा, जो ऊपर दिया गया था 4 लाख रुपीज था ना, यहाँ पर 500 पैकेट्स लिखे थे तो 4 लाख रुपीज हो रहा है। 800 रुपए का एक पैकेट था The calculator and the diary are individually priced at 700 and 200 respectively. Although उसका इंडिविजुअल प्राइस तो 700 और 200 रुपये होता है, बट हमने इसको एज अ पैकेट दिया था। एज अ पैकेट का मतलब मिक्स सप्लाई करके दिया था, तो हमने 800 रुपये का पैकेट ये बेचा है। तो you understand कि इसके ऊपर हाईएस्ट रेट्स लगते हैं। तो हाईएस्ट रेट हमारे पास कैलकुलेटर और डायरी में से डायरी ही आए जो 28% थे, C G S T, S G S T 14 और 14 थे। I believe ये भी क्लियर हो गया होगा। Intrastate supply of services of business correspondent to Bandhan Bank with respect to accounts in its urban area branch. तो हमने सर्विसेज दी हैं of business correspondent to Bandhan Bank with respect to accounts in its urban area branch. ये भी एग्जेम्प्ट नहीं होती, ठीक है, because ये रूरल एरिया ब्रांच होता तो हमारी एग्जेम्प्ट होती, बट इस केस में तो अर्बन एरिया ब्रांच के लिए थी, तो यहाँ पे तो टैक्सेबल हो जाएँगी, ठीक है। और सर्विसेज का रेट है यहाँ पर at a rate of 9% और 9%, क्योंकि ये भी C G S intra state है, सी जी एस टी और एस जी एस टी है, तो 1 लाख रुपए का 9%, 9,000 और ये 9,000 आ जाएगा, ठीक है। आगे कुछ इंफॉर्मेशन भी दी है, जरा देख लेते हैं। 10% of interstate supply of office stationery are made to unregistered person. कहते हैं ये जो हमने सप्लाई की है ना ऑफिस स्टेशनरी की, यहाँ पर ऊपर लिखा है, ये अनरजिस्टर्ड पर्सन को करिए, कोई बात नहीं, हमारे लिए तो सब, हम तो सप्लाई कर रहे हैं ना, हम, हम चाहे इसको रजिस्टर्ड पर्सन को करें या अनरजिस्टर्ड पर्सन को करें, हम लोग तो जीएसटी लगा कर देंगे ना। तो अगर इसमें से 10% मान लेते हैं 2 लाख में से 10% अगर अनरजिस्टर्ड को भी की है, तो अगर आप, आप अनरजिस्टर्ड से खरीद नहीं रहे हो, आप अनरजिस्टर्ड को बेच रहे हो, you are supplying to the unregistered person, तो उस केस में तो अपने बिल पर तो आईजीएसटी लगाओगे ना, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो फर्स्ट वाले से तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप बोल दीजिएगा क्वेश्चन में। सेकेंड पॉइंट हम पढ़ चुके हैं कॉम्बी पैक का। An invoice of 40,000 towards purchase of office stationery is missing and no other tax paying document is available. इसका तो आईटीसी हमें नहीं मिल पाएगा क्योंकि 40,000 का एक इनवॉइस था, उसके रिलेटेड ऑफिस स्टेशनरी मिसिंग है। तो ये बात हमने आईटीसी के रिवीजन में डिस्कस की थी कि अगर आपके पास अगर कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है इस चीज़ का, टैक्स इनवॉइस नहीं है, तो आप आईटीसी नहीं ले सकते। तो यहाँ पर जो मैं बोल रहा था ना कि, अ, 1,40,000 के ऊपर आप 18% का आईटीसी 25,200 ले लीजिएगा। अब ये गलत हो जाएगा एक्चुअली, क्योंकि इसमें से ना 40,000 के ऊपर नहीं ले पाएंगे because उसका इनवॉइस मिसिंग था, तो सिर्फ 1 लाख से रिलेटेड ले पाएंगे। तो इसको मैं एक मिनट के लिए हटा रहा हूँ। तो इसमें से क्या करना पड़ेगा, पहले इसमें से 40,000 माइनस करने पड़ेंगे। ये मैं रफली सॉल्व करके दिखा रहा हूँ आप लोगों को, अभी हम प्रेजेंटेशन में देख लेंगे किस तरीके से आप सॉल्व करते हैं। वैसे बहुत आसान रहते हैं, मैं दोबारा बता रहा हूँ आपको। पहले टेबल बनाना होता है कि कितनी आपकी आउटपुट लायबिलिटी है टैक्सेबल सप्लाई का, ठीक है। दूसरा आपको बनाना होता है कि आपके पास आईटीसी कितना है, और थर्ड आपको उसको सेट ऑफ करते हुए दिखाना पड़ता है कि आप किस तरीके से अपनी लायबिलिटी कौन सा आईटीसी यूज कर रहे हैं, आप कैसे पे कर रहे हैं। जनरली पेमेंट ऑफ क्वेश्चंस में इस तरह के जब आते हैं ना payment of tax के, तो तीन टेबल टाइप बनते हैं, छोटे छोटे टेबल्स बनते हैं वो। तो इसमें से आप सिर्फ 1 लाख के ऊपर ही आईटीसी ले पाएंगे, तो 1 लाख का 18% होता है 18,000 रुपये, तो आप 18,000 का ही आप आईटीसी ले पाएंगे because 40,000 से रिलेटेड इनवॉइस मिसिंग थे, ठीक है। नेक्स्ट है All the figures mention above exclusive of taxes, वही हमने ली है एक्सक्लूसिव ऑफ टैक्सेस करके, रेट्स ऑफ इतना दिया हुआ है। और आगे subject to the information given above all the necessary conditions for availing ITC have been fulfilled. चलिए हम आईटीसी वगैरह ले सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ये बना लीजिए कि आपको कितना जीएसटी पे करना है, आउटपुट लायबिलिटी। तो आउटपुट लायबिलिटी कैसे पता चलेगी, जितने भी आपको पैसे मिले हैं ना, सेल जितनी आपने करी है, आपको जितनी भी सप्लाई है आपकी, उसके ऊपर आपकी लायबिलिटी कितनी आएगी। तो इस 2 लाख के ऊपर आएगी आपकी, ठीक है। इंटर स्टेट है 18% आईजीएसटी पे करना पड़ेगा। 4 लाख के ऊपर सीजीएसटी एसजीएसटी करना पड़ेगा। 14 14 14 14 के बारे में बता दीजिएगा आपने 14% क्यों लिया है, बिकॉज ये मिक्स सप्लाई है और वहाँ पर फिर हम जो भी वो पर्टिकुलर आइटम होता है उसमें जिस, जिस, जिसके भी हाईएस्ट रेट होते हैं वो आप पिक करते हैं। तो 14 14% लेना पड़ा। और ये 1 लाख रुपीस का बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट के थ्रू का खाता सर्विसेज, इसके ऊपर भी जीएसटी आएगा बिकॉज ये अर्बन ब्रांच को है, रूरल ब्रांच को होता तो एग्जेम्प्ट होता, अर्बन ब्रांच को तो टैक्सेबल करते हैं। तो सबसे पहले तो इससे आ, आपको इस वाले आ, से आपको मिल जाएगा कि आपकी लाइबिलिटी कितनी आ रही है। पहले तो आप लाइबिलिटी पहले बना लीजिएगा इस तरीके से। यहाँ पर लाइबिलिटी बताई हुई है कि टैक्स लाइबिलिटी कितनी बनेगी। तो inter state supply of stationery 2 lakh के ऊपर आईजीएसटी आपको पे करना है 36,000 का। फिर आपने वो 500 का कॉम्बी पैक था तो यहाँ पर मैंने नोट में दिखा दिया, तो नोट में लिख देना कि मिक्स सप्लाई है, हाईएस्ट रेट लेने। तो 4 लाख की वैल्यू थी, इसके ऊपर 14%, देखिए 14% 14% दिखा दिया। और बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट वाला भी आप नोट दे सकते हैं बिकॉज ये अर्बन ब्रांच थी, रूरल ब्रांच नहीं थी, तो ये भी टैक्सेबल हो जाएगा। 9% 9% वाला टोटल आ गया 56,000 प्लस 9,000, 65,000 की लाइबिलिटी, यहाँ पर भी 65,000 की लाइबिलिटी और यहाँ पे 36,000 की आईजीएसटी की लाइबिलिटी। अब हम देखते हैं कि हमारे पास आईटीसी का बैलेंस कितना है। तो पहले तो ओपनिंग बैलेंस हमें क्वेश्चन में गिवन है कि ओपनिंग बैलेंस हमें सीजीएसटी का 5,000 था, एसजीएसटी का 5,000 था, आईजीएसटी का 80,000 था। और हमने ड्यूरिंग दिस पीरियड हमने जो परचेजेस की हैं उसका आईटीसी भी ले लीजिएगा। 1,40,000 में से 40,000 माइनस करने के बाद आप आईटीसी लीजिएगा और इस 40,000 के बारे में बता दीजिएगा कि टैक्स पेइंग डॉक्यूमेंट है नहीं हमारे पास, कोई टैक्स इनवॉइस वगैरह नहीं है, sorry we can not take ITC on that. तो सिर्फ 1 लाख के ऊपर लीजिएगा और रिपेयरिंग के ऊपर, लॉरी के ऊपर बता दीजिएगा आप इसके ऊपर ले सकते हैं। तो 1 लाख के होगा C G S T S G S T nine thousand nine thousand ये आ जाएगा आपका। तो दूसरा आपका जो कॉलम टेबल बनेगा ना वो बनेगा आईटीसी का कि आपके पास आईटीसी टोटल कितना है इस पीरियड में। तो ओपनिंग बैलेंस 5,000, 5,000 और 80,000 रुपीज़ का। फिर आपने जो परचेजेस की है तो आपने परचेज की थी ऑल दो 1,40,000 की, बट उसमें से 40,000 आप नहीं ले पाए, तो वो मैंने नोट में शो कर दूंगा, नोट नंबर 4 में। और 1 लाख के ऊपर आप ले सकते हैं, 1 लाख के ऊपर 18%, 18,000 का आईजीएसटी, आईजीएसटी आएगा। कॉलम्स का ध्यान रखिएगा, गलत कॉलम में मत रखिएगा बिकॉज ये इंटर स्टेट परचेजेस थी तो आईजीएसटी के कॉलम में जाएगा। सेम स्टेट से होती तो सीजीएसटी और एसजीएसटी में आता।
इंटरेस्ट रेट रिपेयरिंग कराई है, इसका तो आपको क्रेडिट मिल जाता है, तो नाइन परसेंट नाइन परसेंट आके नाइन थाउजेंड नाइन थाउजेंड हो गया। तो हमारे पास आईटीसी कितना आया, सीजीएसटी का टोटल फोर्टीन थाउजेंड, एसजीएसटी का फोर्टीन थाउजेंड और आईजीएसटी का नाइन्टी एट थाउजेंड। तो हमारे पास इतना तो आईटीसी आ गया। अब हमारी लाइबिलिटी कितनी आई थी, तो अभी हमने देखी थी, हमारी लाइबिलिटी आई थी sixty five, sixty five, thirty six, ठीक है। अब अपना थर्ड कॉलम बनाना है, यहाँ पे थर्ड टेबल बनाना है जो आपका फाइनल आंसर यहाँ पर आएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले देखा जाएगा कि आपकी लाइबिलिटी कितनी है, तो अपना सबसे पहले लाइबिलिटी लिख दीजिएगा कि हमारी लाइबिलिटी आई थी sixty five, sixty five, thirty six, जो आपका भी टेबल नंबर वन से आई थी। अब क्या कीजिए, अब इस लाइबिलिटी पे करने के लिए सबसे पहले आपको पता है कि हमारे पास जो आईटीसी है, सबसे पहले we have to consume our IGST का आईटीसी, तो नाइन्टी एट थाउजेंड आपको यूज करना है पहले। पहले आप इन फोर्टीन फोर्टीन को यूज नहीं करेंगे, पहले आप नाइन्टी एट थाउजेंड को यूज करेंगे। पहले नाइन्टी एट थाउजेंड में से, यानी कि आईजीएसटी का पहले आईजीएसटी में यूज होगा, तो आईजीएसटी में थर्टी सिक्स हो जाएगा पूरा का पूरा, यानी कि आईजीएसटी की लाइबिलिटी तो आ जाएगी हमारी निल, because thirty six thousand की लाइबिलिटी थी, थर्टी सिक्स थाउजेंड हम पूरा यूज कर सकते हैं। उसके बाद भी ninety eight minus thirty six, ninety eight thousand minus thirty six thousand बचा आपके पास सिक्सटी टू थाउजेंड, सिक्सटी टू थाउजेंड बचा है। प्लीज बताइए ये सिक्सटी टू थाउजेंड में सीजीएसटी और एसजीएसटी में कहाँ पर यूज करूं, ठीक है, इन दोनों में से मैं कहाँ पर यूज करूं? आप किसी में भी यूज कर सकते हैं, आप किसी में भी यूज कर सकते हैं, बट आपको यूज इस तरीके से करना चाहिए कि आपका कैश पेमेंट मिनिमम रहे, कैश पेमेंट मिनिमम रहे। तो प्लीज बताइए जो मेरे पास सिक्सटी टू थाउजेंड बचा हुआ है वो मैं कहाँ पे यूज करूं? देखो दोनों में सबसे पहले हमारे पास फोर्टीन थाउजेंड, फोर्टीन थाउजेंड का क्रेडिट ऑलरेडी है हमारे पास, ठीक है, इतना क्रेडिट है, बट हमें पे कितना करना है, सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव, तो हमें सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव पे करना है। यहाँ पर इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम इसलिए नहीं आएगी क्योंकि यहाँ पर आप कित-, कितना भी यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पर प्रॉब्लम इसलिए नहीं आएगी because हमारे पास आईटीसी भी सेम है और हमारी जो लाइबिलिटी आ रही है वो भी सेम आ रही है। तो यहाँ पर तो आप कितना भी यूज़ कर लीजिए, यहाँ पर आप कितना भी यूज़ कर लीजिए, आपका आंसर सेम आने वाला है। Because अगर हाँ हमारे पास ऐसा होता कि एस जी एस टी हमें सिक्सटी फाइव थाउजेंड पे करना है और इसका आईटीसी बहुत अच्छा खासा पड़ा होता अमाउंट, साठ सत्तर हज़ार रुपये अगर पड़ा होता, तो मैं बोलता कि एक काम करिए आप सीजीएसटी में ज़्यादा यूज़ करिए, सीजीएसटी में आप आईजीएसटी का जो बचा हुआ है वो यहाँ पर ज़्यादा यूज़ करिए क्योंकि उसको ज़रूरत है। तो हमें देखना पड़ता है कि किसको ज़्यादा ज़रूरत है, हमें उसको देना पड़ेगा। बट क्योंकि यहाँ पर दोनों को ही इक्वल ज़रूरत है, क्योंकि दोनों की लाइबिलिटी सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव है, दोनों के पास आईटीसी भी फोर्टीन फोर्टीन है, तो दोनों में से ना कोई ज़्यादा अमीर है ना कोई ज़्यादा गरीब है, ठीक है। जो गरीब होता है उसकी मदद पहले करनी होती है, तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप कितना भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक काम कर लेते हैं, यहाँ पर आप कितना भी यूज़, नाइन जो सिक्सटी टू थाउजेंड बचा ना वो किसी भी रेशियो में आप कर सकते हैं। मैंने इसमें क्या करा है, मैंने सोचा कि C G S, S G S T को ना एक बार पूरा पे कर देते हैं इसी से ही। तो ऑलरेडी सिक्सटी फाइव में से फोर्टीन थाउजेंड तो हमारे पास था, कितने कमी बच रही थी फिफ्टी वन की। तो मैंने क्या किया, मतलब ये कुछ भी कर सकते थे आप, ठीक है, यहाँ पर कोई आपके कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी भी तरीके से सही होगा आंसर यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर दोनों में से दोनों को सेम रिक्वायरमेंट थी। सेम रिक्वायरमेंट सब लोग समझ गए ना, क्योंकि लाइबिलिटी भी सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव आ रही है, हमारे पास आईटीसी भी फोर्टीन फोर्टीन है, तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो मैंने क्या किया, मुझे पता था 65 में से 14 तो ऑलरेडी हमारे पास है, तो 51,000 की और ज़रूरत होगी, तो 62,000 में से 51,000 एस जी एस टी में यूज़ कर लिया, तो 62 माइनस 51 11,000 बचा, तो 11,000 यहाँ पर यूज़ हो गया, ठीक है। अदरवाइज ये आप कैसे भी कर सकते थे। और हाँ 14 14 तो ऑलरेडी पड़ा हुआ था, ये यूज़ हुआ, तो हमारा एस जी एस टी की तो पूरा का पूरा हमने नलीफाई कर दिया उसको, सी जी एस टी की थोड़ी बहुत लाइबिलिटी बची थी 40,000, ये हमें पे करनी पड़ेगी, ठीक है। Okay, come to question number 3। Question number 3 says Pradeep Traders registered in Haryana sold goods of two lakh five thousand to Balram Private Limited, ठीक है, रजिस्टर्ड इन यूपी, तो हरियाणा से यूपी जा रहा है, ठीक है, IGST. GST is leviable at 5% on the said goods, ठीक है। As per the terms of sales contract, Pradeep Traders has to deliver the goods at the factory of Balram Private Limited. For this purpose, इन्होंने कहा था कि हम इसको डिलीवर भी कराएंगे। For this purpose, Pradeep Traders has charged freight of 2400 from Balram Private Limited. GST is leviable at a rate of 12% on freight. What would be the net GST liability to be paid in cash in this case, assuming that the amount given here in are exclusive of GST? अब प्लीज मुझे बताइए, 2,05,000 के ऊपर तो 5% का जीएसटी पे करना है, और फ्रेट है 2400 का, उसके ऊपर जीएसटी लिखा हुआ 12% है, पर प्लीज मुझे बताइए 12% पे होना है क्या? The answer is no, इसके ऊपर भी 5% ही होना है, इसके ऊपर भी 5% होना है। This is a case of composite supply, जहां पर आप चीजें गुड्स आपकी प्राइमरी सप्लाई है और उसको सपोर्ट कर रही है आपके फ्रेट, तो 2400 पर भी आप 5% का ही टैक्स लगाइएगा, ठीक है। क्लियर है ना? ये कंपोजिट सप्लाई का क्वेश्चन था इनफैक्ट, जिसके ऊपर भी 5% लगाइएगा। Two lakh five thousand, twenty four hundred, total two lakh seven thousand four hundred के ऊपर 5% के रेट ही अप्लाई होंगे, तो 10,370 आपका आंसर आ जाएगा। इजी क्वेश्चन था, पर ध्यान रखिएगा कंपोजिट सप्लाई है, स्टूडेंट्स यहाँ पर गलती कर सकते थे। Question number 4, Ram Narayan, a registered supplier under GST, wants to first discharge his self-assessed tax liability for the current period before settling the dues of the previous tax period. Examine briefly whether he can do so. नहीं जी, बिल्कुल नहीं कर सकते। क्या आप ऐसा कर सकते हैं कि पहले आप पुराना टैक्स पे ना करें और बाद का टैक्स पे कर दें? ठीक है, करंट पीरियड का पे करना चाहते हैं, पुराना आपका अभी भी ड्यू चल रहा है। द आंसर इज नो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता। पहले जितना भी आपने सेल्फ असेस टैक्स किया था, ठीक है, सेल्फ असेस टैक्स किया था पुराने पीरियड का, तो पहले हमेशा वो पे होता है, फिर करंट ईयर का पे होता है। तो जितना भी हम सेल्फ असेस करते हैं, ठीक है, सेल्फ असेस करने का मतलब होता है जीएसटी ऑफिसर नहीं, आप जितना यहाँ पर रजिस्टर्ड पर्सन, ठीक है, जो असेसी है, जितना वो सेल्फ असेस करता है, पहले उसका पास्ट पीरियड का उसका क्लियर होना चाहिए, फिर उसका करंट पीरियड का क्लियर होना चाहिए, तभी वो ऐसा कर सकते हैं। तो यहाँ पर आंसर इज नो, ऐसा नहीं होगा। और हाँ, अगर फॉर एग्जांपल डिपार्टमेंट ने कोई डिमांड वगैरह करी है, वो लास्ट में होता है, डिपार्टमेंट की डिमांड लास्ट में होती है। तो सबसे पहले हमेशा ऑर्डर क्या रहता है, जितना असेसी ने यहाँ पर सेल्फ असेस किया है, ठीक है, लास्ट पीरियड का पहले, करंट पीरियड का बाद में, उसके बाद अगर कोई डिपार्टमेंट की तरफ से डिमांड वगैरह, उसका थर्ड नंबर आता है, ठीक है। तो ये आप लोग कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 है आज के लिए, लास्ट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर 5 कहता है Mister Deepak, a registered supplier of chemicals, pays GST under regular scheme. He is not eligible to any threshold exemption. He has made the following outward supply. ठीक है, ऑलमोस्ट वैसी क्वेश्चन है जैसे कि हमने क्वेश्चन नंबर 1 और 2 किया था। तो इन्होंने इंटरेस्ट रेट सप्लाई करी है गुड्स की 25 लाख की, इंटरेस्ट रेट सप्लाई करी है गुड्स की 5 लाख की। तो इसके ऊपर तो पे करने वाले इंटरेस्ट रेट है, सेम स्टेट है, सीजीएसटी और एसजीएसटी का अमाउंट पे होगा और इसके ऊपर आईजीएसटी पे होगा। तो इसको भी ऑलमोस्ट वैसे ही क्वेश्चन है, तीन टेबल्स आपको बनाने पड़ेंगे। सबसे पहले अपनी लायबिलिटी बताइए कि लायबिलिटी कितनी होगी, तो इससे हमारी लायबिलिटी आएगी। फिर आप ये बताइए कि मेरे पास आईटीसी कितना है, तो आपके पास ओपनिंग भी आईटीसी दे दिया हुआ है और आपने जो परचेजेस करा है उसका भी आईटीसी आपने दिया हुआ है। अच्छा, intrastate purchase of goods from registered dealer, इसका तो आईटीसी आपको मिल जाएगा, but intrastate purchase of goods from unregistered dealer, अगर आपने अनरजिस्टर्ड से कोई सामान खरीदा है, ऑब्वियसली इसके ऊपर तो कोई आईटीसी नहीं मिलता है क्योंकि आपने अनरजिस्टर्ड से खरीदा है, इसके पास तो आपके पास तो टैक्स इनवॉइस भी नहीं होगा इसका, तो इसका आपको कोई आईटीसी नहीं मिलेगा। Interstate purchase of goods from registered dealer 4 lakh rupees का, 4 लाख के ऊपर जो भी जीएसटी का रेट है, जीएसटी का रेट, आ, गिवन है नाइन नाइन और आईजीएसटी का 18%, तो ये इंटरेस्ट रेट है, तो इसके ऊपर 18%, फोर, फोर लाख का 18% का आपको आईटीसी मिल जाएगा। तो ये आपको, अ, ये वाला जो इन्फॉर्मेशन है ये काम आएगी आपका सेकंड टेबल बनाने के लिए कि हमारे पास आईटीसी कितना है। आगे कुछ इन्फॉर्मेशन भी दी गई है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, he has purchased a car interest rate supply used for business purpose at a price of 6,72,000 including CGST of 36,000 and SGST इतना on 15 September 2020. He capitalized the full value including GST in the books on the same day to claim depreciation. सबसे पहले तो इन्होंने कार परचेज करी है, कार के ऊपर तो कोई भी आईटीसी मिलता नहीं है, आपको ब्लॉक रहता है, तो इसका तो क्रेडिट आपको मिलेगा नहीं, ठीक है, इसका क्रेडिट नहीं मिलेगा। लिखा हुआ है out of interstate purchase from registered dealer goods worth rupees 1 lakh were received on October 3, 2020 due to road traffic jam. अब गुड्स नहीं मिले हैं आपको, अगर गुड्स नहीं मिले तो आप आईटीसी नहीं ले सकते। कौन सा था ये? Out of interstate purchase registered dealer, interstate purchase ये वाला, ये जो 4 लाख रुपीस का अमाउंट था ना, इसमें से 1 लाख रुपीस का भी आपको गुड्स नहीं मिले हैं, ठीक है, सितंबर में आप लोग कर रहे हैं, ठीक है, वो गुड्स अक्टूबर में आए, तो सितंबर में आपको इसका आईटीसी नहीं मिल पाएगा, तो 4 लाख माइनस 1 लाख कर दीजिएगा, 3 लाख रुपीस का 18% ही आप आईटीसी ले पाएंगे इसका, ठीक है। तो I believe, मुझे लगता है ये आप लोग कर लेंगे, एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने फर्स्ट टेबल बनाया है कि कितना हमारी लाइबिलिटी बनती है, टोटल टैक्स लाइबिलिटी कितनी बनती है, तो कितनी सीजीएसटी की बनी, एसजीएसटी की कितनी, आईजीएसटी कितनी बनी। सेकेंड टेबल बनाना है आपको कि आपका आईटीसी टोटल कितना है, और फिर थर्ड कॉलम बनाइएगा कि आप अपनी लाइबिलिटी को कैसे पे कर रहे हैं। तो देख लीजिएगा यहाँ पर आपके पास आईजीएसटी वन लाख फोर थाउजेंड है ना, सबसे पहले आईजीएसटी को यूज़ करना है आपको। One lakh four thousand rupees है तो one lakh four thousand ninety thousand में यूज़ हो जाएगा। फिर हमारे पास फोर्टीन थाउजेंड बचेगा एक्स्ट्रा, फोर्टीन थाउजेंड एक्स्ट्रा बचेगा। फोर्टीन थाउजेंड को कहाँ पर यूज़ करें, सीजीएसटी में या एसजीएसटी में, डिपेंड करता है किसको ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, पहले उसको आप दे देंगे। तो जो हमारे पास फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ बचे हैं, तो देखो सीजीएसटी पे करना है टू लाख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, ठीक है, और एसजीएसटी पे करना है one lakh eighty six thousand rupees, ठीक है, one lakh eighty six thousand पे करना है। और हमारे पास सीजीएसटी का क्रेडिट टू ट्वेंटी फाइव है, एसजीएसटी का भी टू ट्वेंटी फाइव है, नहीं सॉरी सॉरी उल्टा मैंने बोल दिया, हमें सीजीएसटी पे करना है टू ट्वेंटी फाइव, एसजीएसटी पे करना है टू ट्वेंटी फाइव, और हमारे पास क्रेडिट कितना है, हमारे पास टू ट्वेंटी सिक्स सीजीएसटी का क्रेडिट है और आई एसजीएसटी का वन एटी सिक्स थाउजेंड है। अब देखो ऑलरेडी सीजीएसटी तो ऑलरेडी रिच है ना, रिच क्यों? क्योंकि उसकी लायबिलिटी टू ट्वेंटी फाइव की है और उसके पास ऑलरेडी क्रेडिट टू ट्वेंटी सिक्स है, ठीक है। तो आपके पास जो आईजीएसटी के फोर्टीन थाउजेंड एक्स्ट्रा बचे थे, फोर्टीन थाउजेंड याद है ना आपको, वन लाख फोर थाउजेंड में से नाइन्टी थाउजेंड यूज हो गया, फोर्टीन थाउजेंड जो एक्स्ट्रा बचे वो पहले गरीब इंसान को पहले दीजिए। तो इन दोनों में से गरीब कौन है, सीजीएसटी और एसजीएसटी में से? सर एसजीएसटी ज्यादा गरीब है, ठीक है, सीजीएसटी तो अमीर लग रहा है, उसके पास ऑलरेडी दो लाख छब्बीस हजार रुपए, तो जो आपके पास फोर्टीन थाउजेंड एक्स्ट्रा बचा था आईजीएसटी का वो एसजीएसटी को दे दीजिएगा, ठीक है, एसजीएसटी को दे दीजिएगा क्योंकि एसजीएसटी को जरूरत होगी। तो यहाँ पर भी हमने देखो फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ एसजीएसटी को पहले दिए, उसको ज़रूरत थी, और क्योंकि सीजीएसटी के पास तो ऑलरेडी पैसे थे टू ट्वेंटी, टू ट्वेंटी सिक्स थे इनफैक्ट, तो टू ट्वेंटी फाइव तो पूरी लाइबिलिटी उसको वहाँ से पे हो जाएगी, वन थाउजेंड उसके पास फिर भी बचेगा, नेक्स्ट पीरियड में वो कैरी फॉरवर्ड करेगा। और एसजीएसटी के फोर्टीन थाउजेंड इसको मिल गए, वन एटी सिक्स इसके पास पहले से थे, तो बाकी का ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की भी लाइबिलिटीज की बचेगी जो इसको कैश लेजर के थ्रू पे करनी पड़ेगी। This is an important question, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव भी इंपॉर्टेंट था और क्वेश्चन नंबर टू भी इंपॉर्टेंट था, तो टू और फाइव आपको ज़्यादा अच्छे से कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, bye, take care. मुझे बता दीजिएगा अगर किसी और चीज़ का रिवीजन चाहिए। कुछ स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि मॉक टेस्ट पेपर नंबर टू, मैं कोशिश करूंगा कि मॉक टेस्ट पेपर नंबर टू को भी सॉल्व कर पाऊँ, ठीक है। Thank you so much, bye and take care.